इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PIL क्या होती है, public interest litigation होती क्या है। सबसे पहले हम इसकी कंसेप्ट को समझ लें। इसे हिंदी में हम कहते हैं जनहित याचिका या लोकहितवाद। ये जो कंसेप्ट आया है ये अमेरिका से आया है, पहली चीज। दूसरी चीज, यदि हम भारत के संदर्भ में बात करें तो इनके जो फाउंडर है वो माने जाते हैं पी एन भगवती साहब को। वो सुप्रीम कोर्ट के फॉर्मर जज रह चुके हैं, सत्रहवें मुख्य न्यायाधीश वो सुप्रीम कोर्ट में रह चुके हैं। उनका ये कंसेप्ट है और उन्होंने काफ़ी पॉपुलर जो है इस कंसेप्ट को किया। PIL होता क्या है, इसे हम जैसे कहते हैं कि public interest litigation मीन्स ऐसी याचिका जिसमें पब्लिक का इंटरेस्ट जुड़ा हो। मीन्स मान लीजिए कि कुछ ऐसे फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा है, जैसे मेरा मान लीजिए फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा है तो PIL मैं दाखिल नहीं कर सकता। मगर मान लीजिए एक मास स्केल में काफी लोगों का फंडामेंटल राइट जो है, मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, तो उस कंडीशन में कोई भी बंदा, चाहे वो पीड़ित व्यक्ति हो या ना हो, जिनका फंडामेंटल राइट हनन हो रहा है, कोई जरूरी नहीं कि वही याचिका दायर करेंगे, आप हम कोई भी जो है याचिका दायर कर सकते हैं। तो इसे हम कहते हैं PIL। अब और भी कई तरीके होते हैं PIL दायर, दायर करने के। हम यदि इतिहास की हम बात करें, पुराने समय की हम बात करें, तो पहले लोग लेटर भेज के भी PIL दाखिल करते थे, मगर चूंकि आपको पता है कि जो सुप्रीम कोर्ट का है कई सारे कार्य हैं, तो पॉसिबल नहीं है। हमारे देश की संख्या जो है 130 करोड़ के आसपास है, तो पॉसिबल नहीं है इस प्रोसेस को चला पाना। तो उनके कई सारी गाइडलाइंस जारी करा है कि ये लिमिट है भाई, इतने में आप public interest litigation जारी कर सकते हैं, राइट। तो PIL की लिमिटेशन यदि हम थोड़े शब्दों में यदि बात करें तो उसमें है कि सिर्फ एक बंदे के लिए, सिर्फ एक बंदे का यदि मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो वहाँ पे PIL दाखिल नहीं हो सकती। दूसरी चीज़, यदि मास स्केल में हो रहा है तो वहाँ पे PIL दाखिल की जा सकती है। आगे यदि हम बात करें कि ये कौन से आर्टिकल के तहत आता है, तो कोई आर्टिकल है ही नहीं, क्योंकि संविधान में इसका, इस वर्ड का वर्णन ही नहीं है, तो ये आप समझ समझ रहे हैं। अगली चीज़ यदि हम बात करें PIL की, तो बहुत ही आपको सुनने में ताज्जुब भी लगेगा और बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ कि मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट के जज हैं और वो पेपर पढ़ रहे थे या टीवी देख रहे थे या यूट्यूब में वीडियोस देख रहे थे, रेडियो सुन रहे थे, कहीं से भी या कहीं से गुजर रहे थे, और उन्होंने देखा कि कई लोगों का फंडामेंटल राइट्स का हनन हो रहा है। उस कंडीशन में वो जो न्यूज़पेपर में उन्होंने पढ़ा या उन्होंने जो देखा, उसे वो याचिका मान के एक पब्लिक इंटीग्रेशन, public interest litigation के तहत वो एक ऑर्डर जो है वो जारी कर सकते हैं। तो PIL की ये भी एक प्रोसेस है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks.